तो दोस्तों नमस्कार, मैं आपके साथ विकास नैन। दोस्तों इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंग्लिश के करेक्ट स्पेलिंग्स। पिछले एग्जाम में अक्सर इनमें से क्वेश्चन पूछे गए हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले है ग्रीवेंस। स्पेलिंग जो है ग्रीवेंस, जिसको हम शिकायत बोलते हैं, G R I E V A N C E. उसके बाद दोस्तों डेलिशियस। डेलिशियस को हम बोलते हैं स्वादिष्ट। स्पेलिंग है D E L I C I O U S, delicious स्वादिष्ट। उसके बाद काफ़ी इंपॉर्टेंट स्पेलिंग है डिसीव। डिसीव का मतलब होता है धोखा देना। स्पेलिंग है D E C E I V E. तो दोस्तों अगली जो स्पेलिंग है वो है कन्वीनियंस, जिसको हम सुविधा बोलते हैं। स्पेलिंग है C O N V E N I E N C E, convenience सुविधा। उसके बाद कंडेम्ड, क्या स्पेलिंग है? कंडेम्ड। इसको, इसका मीनिंग होता है निंदा करना और स्पेलिंग है C O N D E M N. उसके बाद दोस्तों अगली स्पेलिंग है ब्यूरोक्रेसी। क्या स्पेलिंग है? ब्यूरोक्रेसी। ब्यूरोक्रेसी को हम बोलते हैं नौकरशाही। क्या बोलते हैं? नौकरशाही। स्पेलिंग है B U R E A U R A U C R A C Y. दोबारा देखिए दोस्तों, B U R E A U C R A C Y, bureaucracy नौकरशाही। काफ़ी इंपॉर्टेंट स्पेलिंग है दोस्तों, ये कई बार Competition Exam में पीछे पूछी गई है। उसके बाद commissioner, C O double M I double S I O N E R, commissioner. उसके बाद अगली जो स्पेलिंग है फॉर्चुनेटली। क्या स्पेलिंग है? फॉर्चुनेटली। काफ़ी इंपॉर्टेंट स्पेलिंग है दोस्तों, भाग्य से, F O R T U N A T E L Y, fortunately. उसके बाद missile, M I double S I L E, missile. अगली जो स्पेलिंग है वो है अप्रेंटिस। क्या स्पेलिंग है? अप्रेंटिस, अभ्यास या training, A double P R E N T I C E. उसके बाद सर्जन। सर्जन जो डॉक्टर होता है, सर्जरी करता है, S U R G E O N, surgeon. उसके बाद एक्नॉलेज, काफ़ी इंपॉर्टेंट स्पेलिंग है दोस्तों एक्नॉलेज। एक्नॉलेज का मतलब होता है स्वीकार करना या मानना, A C K N O W L E G D G E, A C K N O W L E D G E, acknowledge स्वीकार करना। उसके बाद अलायंस, गठबंधन होता है, इसका मतलब A double L I A N C E, alliance. उसके बाद दोस्तों अगली जो स्पेलिंग है हायरार्की। क्या स्पेलिंग है? हायरार्की, पदानुक्रम, एक के बाद एक, क्रम के अनुसार, H I E R A R C H Y. उसके बाद मैंडेटरी। मैंडेटरी को हम बोलते हैं अनिवार्य, M A N D A T O R Y, mandatory अनिवार्य। उसके बाद मिलियनेरी, क्या स्पेलिंग है दोस्तों? मिलियनेरी लखपति, M I double L I O N A I R E. उसके बाद पेडेस्ट्रियन, क्या स्पेलिंग है? पेडेस्ट्रियन पैदल यात्री, हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? पैदल यात्री, P E D E S T R I A N, pedestrian पैदल यात्री। उसके बाद दोस्तों प्रिजुडाइस, क्या स्पेलिंग है? प्रिजुडाइस पक्षपातपूर्ण, P R E J U D I C E, prejudice पक्षपातपूर्ण। उसके बाद प्रिविलेज, क्या स्पेलिंग है? प्रिविलेज विशेषाधिकार, P R I V I L E G E विशेषाधिकार। उसके बाद टनल, टनल को हम बोलते हैं सुरंग, T U double N E L tunnel. उसके बाद है दोस्तों सिमेट्री, क्या स्पेलिंग है? सिमेट्री। सिमेट्री का मतलब होता है एक जैसा, क्या होता है? एक जैसा। उसके बाद रेलिवेंट, रेलिवेंट का मतलब है प्रासंगिक, R E L E V A N T, relevant प्रासंगिक। उसके बाद ऑर्डिनेंस, ऑर्डिनेंस का मतलब होता है कानून, O R D I N A N C E, ordinance इसका मतलब है कानून। तो दोस्तों ये थे इंग्लिश की करेक्ट स्पेलिंग। ये सारी जो स्पेलिंग है Competition Exam की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अक्सर इनमें से Competition Exam में पीछे पूछी गई है, चाहे HSSC हो, SSSC हो, सेंटर के ग्रुप डी या आर्मी के पेपर हो, इनमें से ये पूछी गई है। हमने इन्हीं क्वेश्चनों को इसमें शामिल किया है। तो दोस्तों इनका जो वर्ड मीनिंग है वो भी याद रखना है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें VIKAS SIR OFFICIALS, क्योंकि ऐसी ही एजुकेशनल वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं जल्दी ही नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।